रो रहा है अफगानिस्तान, रो रहे हैं राशिद खान। जहां पर खड़ा करना था तूफान, वहीं पर अफगानिस्तान हो गया धड़ाम, टूट गया सपना, अफगानिस्तान नहीं कर पाया करिश्मा। कांप रहे थे राशिद खान के पैर, हांफ रहे थे गुरबाज, अफगानिस्तान से दूर हो गया फाइनल का मुकाम। अपनी एक गलती पर पछता रहे राशिद खान। हार के बाद राशिद के रोने का वीडियो वायरल। मैच हारने के बाद स्टेडियम में लेट गए राशिद। पांच मिनट तक चलता रहा हाई वोल्टेज ड्रामा। रोते हुए राशिद खान को कोच ने समझाया, नहीं मान रहे थे राशिद। अंपायर ने भी दिलासा देकर बाहर बिठाया। बदकिस्मती को यह भी गवारा ना हो सका, हम जिस पे मर मिटे वो हमारा ना हो सका। अफगानिस्तान की पूरी टीम चैंपियन बनने के लिए मर मिटी। राशिद खान ने पूरी ताकत झोंक दी, लेकिन सिर्फ एक गलती ने अफगानिस्तान से सब कुछ छीन लिया। राशिद खान की आंखों में आंसू थे, पूरा अफगानिस्तान रो रहा था। स्टेडियम में मौजूद हजारों दर्शक खामोश होकर स्टेडियम में ही बैठे रह गए। भारतीय फैंस का भी दिल टूट गया। जो सपना अफगानिस्तान के लिए भारतीय फैंस ने देखा था, अफगानिस्तान के फैंस ने देखा था, वो सपना अब टूट कर चकनाचूर हो गया। राशिद खान ने मैच हारने के बाद जो बात बोली, उसको सुनने के बाद आप भी रोने को मजबूर हो जाएंगे। राशिद की उस बात के बारे में आपको बताते हैं, मगर इस हार का राशिद खान को कितना ज्यादा गम है, इस तस्वीर से आप समझिए। कहते हैं एक तस्वीर हजारों शब्दों को बयां कर देती है। राशिद खान अपने आंसू को छुपाते नजर आ रहे हैं। उनके ठीक बगल में कोच खड़े हैं, दिलासा दे रहे हैं। स्टेडियम में मौजूद बच्चा बच्चा भी राशिद खान के नाम का नारा लगा रहा है, लेकिन राशिद खान को पता है कि जो उनको करना था वो नहीं हो सका। मैच हारने के बाद राशिद खान के पैर स्टेडियम से बाहर नहीं जा रहे थे। उनको यकीन नहीं हो रहा था कि आखिर क्या से क्या हो गया और अफगानिस्तान हार चुका है। इस पूरे विश्व कप में अफगानिस्तान की टीम ने बहुत बढ़िया cricket खेला। एक टीम जिसका कुछ सालों पहले नामो निशान तक नहीं हुआ करता था, अपनी पहचान नहीं हुआ करती थी, उस टीम ने t20 विश्व कप के सेमीफाइनल में अपनी जगह बनाई तो एक उम्मीद जगी कि अब की बार अफगानिस्तान कुछ बड़ा करेगा। राशिद खान की कप्तानी में अफगानिस्तान ने जिस तरीके की cricket दिखाई है, काबिले तारीफ है। राशिद खान को उम्मीद थी कि फाइनल तक का सफर तो तय किया जाएगा, मगर अफगानिस्तान के सफर पर विराम लग गया और अब अफगानिस्तान को भी वापसी करनी होगी। मगर जिस तरीके से अफगानिस्तान की टीम ने लड़ाई लड़ी, जिस तरीके का खेल दिखाया, हर कोई अफगानिस्तान के खिलाड़ियों को सलाम कर रहा है। जरा सोचिए, इतनी मुश्किलों के बावजूद अफगानिस्तान इतना बेहतरीन प्रदर्शन कर रहा है। अगर मुश्किलों का दौर नहीं आया होता तो फिर आखिर कितनी घातक टीम अफगानिस्तान होती। हार के बाद अफगानिस्तान के खिलाड़ियों के कंधे झुके हुए थे। स्टेडियम में मौजूद बच्चा बच्चा रो रहा था, लेकिन राशिद खान हार के बाद बहुत बड़ी बात बोल गए। राशिद खान ने कहा, यह हार हमारी टीम के लिए काफी कठिन है। हम बेहतर प्रदर्शन कर सकते थे, लेकिन हालातों ने हमें ऐसा नहीं करने दिया। t20 cricket की यही खासियत है कि आपको हर हालात के लिए इसमें तैयार रहना चाहिए। अफ्रीकी टीम ने काफी अच्छी गेंदबाजी की, लेकिन यह हमारे लिए एक शुरुआत है। हमें इस बात का विश्वास है कि हम किसी भी टीम को मात दे सकते हैं। यह हमारे लिए काफी अच्छा अनुभव देने वाला टूर्नामेंट रहा। हमें यहां खुद पर विश्वास करने की एक नई ताकत मिली है। मतलब साफ है कि राशिद खान अपनी टीम के प्रदर्शन से काफी ज्यादा खुश हैं और उनको पता है कि आगे क्या कुछ करना है। जिस तरीके का साहस, जिस तरीके की ताकत, जिस तरीके का आत्मविश्वास अफगानिस्तान ने दिखाया, एक उम्मीद है कि शायद आने वाले वक्त में अफगानिस्तान बहुत ज्यादा मजबूत टीम बन पाएगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या अफगानिस्तान कभी चैंपियन बन पाएगा? कमेंट में जरूर बताएं।